Hello everyone, very very good morning. एक नए व्लॉग में आप सभी का स्वागत है और काफ़ी दिनों बाद मेरा व्लॉग अपलोड हो रहा है, तो मुझे उम्मीद है आप सब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे और मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ आज अपना व्लॉग अपलोड करके। मैं व्लॉग डेली शूट कर रही हूँ।
सामने से आपके मुंह में कैमरा लगा दिया। <laughs> ऐसे ही डाल दूंगी वीडियो आप। हम्म। सात बज गया, जल्दी से आलू पराठे बनाओ आए ना।
बट हुआ क्या है कि मुझे एडिट करने का टाइम नहीं मिल पाया बिल्कुल भी। इधर दो दिन छुट्टी थी तो उसमें मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी रही, बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला अपलोड करने का ना एडिट करने का, उसके लिए सॉरी। लेकिन देखिए आज मैं व्लॉग लेकर के आ गई हूँ, तो आप लोग इसको खूब सारा सपोर्ट करना, लाइक करना, कमेंट करना। तो यहाँ पर देखिए सुबह का टाइम हो रहा है, बच्चों का लंच जो है वो मैं बना रही हूँ। लंच में बना रही हूँ आलू के पराठे। दोनों को स्कूल जाना है, आलू के पराठे फेवरेट है इनके, तो आलू के पराठे तो बनाए आई हूँ मैं। अभी फ़िलहाल तो यशी जा रही है, साढ़े सात बजे इसकी वैन आएगी। आयना भी रेडी नहीं हुई है तो वो होगी थोड़ी देर में। आयना देखिए और क्या कर रही है, आपको पता है आयना यशी का बैग लगा रही है। वो बहुत ज़्यादा आयना केयर करती है यशी की, उसकी इतनी हेल्प करती है। और मैं यहाँ पर आयना यशी के लिए, मैं इन दोनों के नाम में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होती हूँ, बहुत ज़्यादा। तो मैं यशी के लिए ब्रेड बना रही थी सॉस लगा करके और साथ में एप्पल भी कट कर रही थी। फिर आ गई हूँ किचन में बॉटल में पानी भरने के लिए। रात में मैं रखना भूल गई थी, तो मैं जो वाटर इसमें ठंडा रखा रहता है ना पानी, वो ही वाला भर दे रही हूँ। तो बॉटल जो है वो दोनों भर गई हैं और मैंने दोनों का ही लंच जो है वो लगा करके रख दिया है। थोड़ी देर में आयना भी तैयार हो जाएगी। यहाँ पर देखिए आयना का भी बैग लग गया है, वो भी तैयार होकर के आ गई है। इनके पापा इनको नीचे छोड़ आएंगे वैन तक। यशी को तो छोड़ आए हैं, आयना को भी छोड़ आते हैं। वही उन्हीं का काम है, इन दोनों को नीचे वैन तक ले जाना। जब वो वाले घर में थे पुराने तो भी यही ले जाते थे और यहाँ पर भी यही ले आते हैं। तो अभी मैं देखिए लगा रही हूँ झाड़ू। खाना क्या, खाने का क्या मतलब लंच का जो काम है वो तो हो गया है, और अभी लेकिन ये है कि हस्बैंड का लंच अभी बनाना है तो मैं बाद में बनाऊँगी। एक्चुअली उन्होंने मुझसे कह दिया कि वो आज नहीं लंच ले जाने वाले हैं, तो मैंने सोचा फिर रहने दो, मैं झाड़ू लगा करके नहा ही धो लेती हूँ, खाना मैं बाद में बनाती रहूँगी। तो देखिए मैंने नहा कर आ गई हूँ। और पहले तो अपने बालों को सही कर लें, कंघी कर लें, क्योंकि जब नहा करके आओ ना, बाल नहीं बनाओ तो फिर लगता है चेहरा देख करके जैसे भी सो करके ही उठे, नहाना नहाना सब बराबर लगता है। तो यहाँ पर मैंने बाल कंघी करके जूड़ा बना लिया है, गर्मियों में सबसे अच्छा लगता है। और उसके बाद बाहर थोड़ा बालकनी में खड़ी हो गई थी, यहाँ पे फ्रेश एयर ले रही थी, बहुत अच्छा लग रहा है। धूप भी नहीं है, मौसम काफ़ी अच्छा है, बारिश वारिश हो गई है ना तो ठंडा मौसम है, धूप भी बहुत अच्छी नहीं निकल रही है, मतलब ऐसे नॉर्मल बादल बादल सा रहता है मौसम।
अभी देखिए मिल्क जो है वो बॉईल करने के लिए रखना है और साथ में मैं अपने लिए बना रही हूँ चाय। तो चलिए फ्रिज से निकाल लेते हैं अदरक। और फ्रिज भी मेरी अब साफ़ करने लायक हो गई है, गंदी तो उतनी नहीं लेकिन सामान बहुत ज़्यादा इसमें बिखर गया है, उल्टा सीधा सामान रखा हुआ। अभी जिस दिन साफ़ होगी ना तो इसका आधा से ज़्यादा सामान गायब हो जाएगा, फिर एकदम खाली खाली से फ्रिज हो जाएगी। अभी तो बहुत भरी भरी सी है। और बस चाय जो है मैं बना ली थी, तो मैं छानने जा रही थी, फिर मुझे याद है पूजा नहीं की है मैंने, तो मैं चाय छोड़ करके आई हूँ पूजा करने के लिए। फिर उधर अब हस्बैंड भी जा चुके, आए ना ऐसे सब लोग जा चुके। और ये वाला दरवाज़ा खुला था, मैंने ध्यान दिया कि अभी हो सकता है बंदर ना आ जाए क्योंकि यहाँ बहुत बंदर है, तो मैंने उसे दरवाजे को बंद किया है। और अब जा रही हूँ फाइनली अपनी चाय जो है वो छान के पीऊँगी। मैंने दोबारा <laughs> गर्म करी है क्योंकि पूजा किया तो फिर उसमें ठंडी हो गई। तो चलिए अब मिला है टाइम मुझे चाय का।
फ्रेंड्स अभी ना नौ बज के पंद्रह मिनट हो रहा है और मैंने पूजा भी कर ली है, चाय भी बन गई है। तो मैंने <laughs> एसी ऑन करने आई थी, रूम में बहुत गर्मी लग रही है तो एसी ऑन करके यहाँ बैठ कर आराम से चाय पीऊँगी। बच्चे तो स्कूल जा चुके हैं और आज मेरा खाना नहीं बना है, मतलब बच्चों के लिए जो लंच बनाया था आलू पराठे सिर्फ वही बना है। हस्बैंड के लिए मैंने नहीं बनाया क्योंकि वो कह रहे थे मैं बिरयानी खाऊँगा, इसीलिए मैंने नहीं बनाया। बाद में बनाऊँगी जब बच्चे आएंगे, खिचड़ी वगैरह बना लूँगी और कुछ नहीं बनाऊँगी।
और ये हैं वो कपड़े जो गुड़गांव में पहन के गई थी ना, मैंने इन्हें अभी तक धुला नहीं है। मैं एक्चुअली ये मशीन में वॉश नहीं करने हैं ना, तो इसीलिए ये अभी तक पेंडिंग में जा रहे हैं, वरना कब के धुल गए होते हैं। हाँ, हाथ से मुझे इन्हें धुलना है। अब हाथ से धुलने का रोज़ कल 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 होता है, लेकिन अभी इनका मुहूर्त नहीं आ रहा है, तो रख आई हूँ मैं बाहर तरफ। और यहाँ पर देखिए ये हैं कपड़े जो कल मैंने धुले थे और उसके बाद क्या हुआ मैं ध्यान नहीं दे पाई थी, बारिश में ये पूरे भीग गए। तो मैंने रात में तो ऐसे ही बेड में डाल दिए थे, लेकिन ये पूरे गीले हैं और धूप जो है वो थोड़ी ऐसे निकल रही है, फिर बादल हो रहे हैं, इसी टाइप का मौसम हो रहा है, तो नीचे तो ये सूख नहीं पाएंगे, कपड़े भी बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं इनको इकट्ठे करके और जा रही हूँ ऊपर, मतलब छत में जा रही हूँ उन्हें ले करके और डाल के आती हूँ। अभी मैं वैसे भी फ्री हूँ, अभी मेरे पास काम नहीं था ज़्यादा कुछ, दस बजे मैं फ्री हो गई हूँ आज। और खाना वाना तो वैसे भी नहीं बनाया, तो इसलिए और ज़्यादा मेरा मतलब टाइम जो है अभी है मेरे पास, तो मैं अपने व्लॉग की एडिटिंग करती हूँ उसके बाद, लेकिन अभी पहले कपड़े जो हैं वो डाल देती हूँ। तो यहाँ देखिए मैं छत में आ गई हूँ और हवा जो है वो चल रही थी। तो अभी पहले तो इतने सारे कपड़े हैं ना, मैं बाल्टी मिलाई हूँ ना कुछ, तो पहले ऐसे ही तार में डाल दे रही हूँ एक एक करके, उसके बाद फिर इन्हें अच्छे से फैला दूँगी ताकि हवा लग जाए, धूप लग जाए और ये कपड़े सूख जाएं, वरना इनमें महक आ जाएगी, क्योंकि थोड़े थोड़े से गीले हैं, वही मशीन के ड्राई हुए हैं, तो स्मेल आ जाती है, फिर अजीब से लगते हैं पहनने में।
तो देखिए मैंने सारे कपड़े डाल दिए थे तार में, अब इनको एक एक करके अच्छे से फैला दे रही हूँ ताकि ये जल्दी से सूख जाएं। से मुड़े मुड़े से फैले रहेंगे तो देर लगेगी। तो यहाँ पर देखिए सारे कपड़े अच्छे से फैला दिए और कुछ कपड़ों की जगह नहीं बची थी तो इधर तरफ मैंने डाल दिया है। और बस थोड़ा मैंने वॉक की छत में, यहाँ से ऊपर से नीचे देखने में बहुत डर लगता है, बहुत ऊंची छत है तो मुझे तो लगता है कहीं नीचे ही ना चली जाऊँ।
तो अभी मैं नीचे आ गई हूँ, ऊपर छत में कपड़े कुछ डाल आई हूँ और कुछ थोड़े बहुत रह गए थे तो मैं बालकनी में भी डाल दी हूँ। वैसे आज हवा बहुत चल रही है तो बालकनी में जो डाले हैं ना उसमें क्लिप लगा दी है, लेकिन ऊपर छत वालों में नहीं लगाई है। तो थोड़ी देर में सूख जाएंगे, हवा चल रही है और धूप जो है वो ज़्यादा तेज़ नहीं निकली है क्योंकि सुबह बारिश हो रही थी, बारिश वाला मौसम है दो दिन से मथुरा में, तो लेकिन सूख जाएंगे। कल के धुले, कल भी थोड़ी देर पड़े रहे और अभी भी एक दो घंटे में सूख ही जाएंगे, तो उठा लाऊंगी मैं। और अभी बज रहे हैं ग्यारह, मैं जा रही हूँ अपनी वीडियो की एडिटिंग करने के लिए, तो साढ़े बारह तक मेरा ब्लॉग जो है वो अपलोड हो जाएगा।
दाल मैंने रखी थी ना छत पे, तो धूप इसमें लग गई है। इसमें मैंने देखे छोटे छोटे से कीड़े से हो रहे थे तो मैंने धूप में रख दिया, अब ये साफ़ हो गई। तो मैं बना रही हूँ यहाँ पर खिचड़ी।
कोई बात तुम बाबू का टेस्ट नहीं हुआ?
नहीं।
अच्छा, इतनी सुंदर क्यों लग रही हो?
ई
ये लो।
ठीक है। हमसे।
हाँ, अब फूक दो फिर,
हम्म, उससे क्या होता है?
आपकी विश पूरी हो जाएगी।
मुझे मन में मांगते हैं, बोलते नहीं है।
हाँ, मन में मांग नहीं। यशी तो आ गए स्कूल से और अब मैंने उसकी ड्रेस वगैरह चेंज करवा दी है। खाना मैं थोड़ी देर में उसे दे दूंगी। और मुझे ना टेंशन हो रही है पानी की, क्योंकि बादल हो रखे हैं और मैंने ऊपर कपड़े फैला रखे हैं और मूंग की दाल भी रखी थी धूप में, तो देखना थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा वरना कपड़े भी सारे गीले हो जाएंगे, मूंग की दाल भी पूरी ख़राब हो जाएगी। तो मैं बार बार बालकनी में जा जा के चेक कर रही हूँ बारिश तो नहीं हो रही है।
तो अभी मैं लगा दे रही हूँ सबके लिए खिचड़ी। और ये यशी की थाली थी तो उसमें बहुत ज़्यादा मैंने डाल दी तो मैंने कम कर दी है और अपने लिए भी ले ली है। मैंने बहुत पतली पतली सी बनाई, मुझे ऐसी पसंद है। और फिर देखिए यहाँ पर आयना भी आ गई है, तो मैंने आयना को बोला शूज़ वहीं उतार करके शू रैक में रख दो वरना अंदर आओगे फिर गंदा हो जाएगा। अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही साफ़ किया था, तो फिर वो शूज़ रख दी है और अब अपने ड्रेस वगैरह वो चेंज कर रही है। यहाँ पर कपड़े जो हैं वो मैं ले करके आ गई थी ऊपर से, क्योंकि ये अच्छे से सूख गए थे और बारिश का कुछ भरोसा नहीं है, पता चले बारिश हो जाए तो सूखे सुखाए कपड़े फिर से गीले हो जाएंगे। और बात है मतलब बीच में धूप अच्छी खासी निकल आई थी तो इसीलिए और जल्दी ये सूख गए हैं।
अब इतने सारे कपड़े देखिए, पहले इतने सारे कपड़े धुलना, फिर इनको अच्छे से फैला फैला करके सुखाना, फिर इनको एक एक फोल्ड करके कबर्ड में रखना, और अगर इनको आयरन करके रखूं तब तो और हालत ख़राब हो जाए। तो आयरन वायरन तो नहीं करती हूँ मैं, जब <laughs> वैसे मैं डेली वाले कपड़ों में तो कभी आयरन करती ही नहीं हूँ, आयरन सिर्फ इनके कपड़ों में होता है, ऑफिस जाने वाला बस।
तो फ्रेंड्स मैं तैयार हो गई हूँ, जा रही हूँ नीचे, पूजा है बस उसी के लिए तैयार हुई हूँ।
तो चलिए आज का व्लॉग मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं कल एक न्यू व्लॉग में।